Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। बच्चों, जिन स्टूडेंट का एमबीबीएस और जेई में एडमिशन नहीं होता है तो वो आईसीआर का एंट्रेंस एग्जाम देकर एग्रीकल्चर में अपना कैरियर बनाते हैं। आईसीआर का एंट्रेंस एग्जाम NEET व जेई की तरह एनटीए द्वारा कंडक्ट करवाया जाता है। रिजल्ट के बाद काउंसलिंग से देश के विभिन्न एग्रीकल्चर कॉलेज में एडमिशन दिया जाता है और बीएससी एग्रीकल्चर की डिग्री मिलती है। बीएससी एग्रीकल्चर कोर्स करने के बाद आप जॉब कर सकते हैं या फिर आप आगे भी पीजी और पीएचडी कोर्स कर सकते हैं। जॉब के लिए एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट द्वारा समय समय पर एग्रीकल्चर ऑफिसर, एग्रीकल्चर सुपरवाइजर जैसी वैकेंसी निकाली जाती हैं, तो आप उसमें कंपटीशन एग्जाम देकर आप ये जॉब कर सकते हैं। इसमें स्कोप की बात करें तो एग्रीकल्चर में भी काफ़ी स्कोप है। बेशक आपने बीएससी एग्रीकल्चर कोर्स में लगन के साथ में अच्छी मेहनत की है। आईसीआर की एग्ज़ाम बीएससी एग्रीकल्चर के साथ 10 अन्य डिग्री कोर्स के लिए भी कंडक्ट करवाई जाती है। तो इसी आईसीआर एंट्रेंस एग्ज़ाम के लिए एनटीए ने एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज़ कर दिए हैं। अगर आप भी बीएससी एग्रीकल्चर से डिग्री कोर्स करना चाहते हैं या अन्य डिग्री कोर्स करना चाहते हैं तो फॉर्म अप्लाई कर दें। इसके लिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, मैथमेटिक्स और एग्रीकल्चर तीनों स्ट्रीम के स्टूडेंट एलिजिबल हैं। तो आइए लेते हैं इसके बारे में पूरी जानकारी। तो इसकी website I C R dot N T A dot A C dot in है। इस पर जैसे ही हम visit करेंगे हमारे को इस प्रकार का इंटरफेस मिलेगा। इसमें इंफॉर्मेशन बुलेटिन दिए गए हैं, यूजी के लिए अलग है, पीजी और पीएचडी के लिए दिए गए हैं। हम यूजी का एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो यूजी का इंफॉर्मेशन ब्राउचर एक बार डाउनलोड कर लेते हैं। तो जैसे ही हम डाउनलोड करते हैं तो इसमें हम सबसे पहले इम्पोर्टेंट डेट देख लेते हैं। तो इम्पोर्टेंट डेट में ये 25 जुलाई से फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं और इनकी लास्ट डेट 20 अगस्त 21 है। इसके बाद फीस की बात करें तो जनरल कैटेगरी के लिए 770, इसमें ईडब्ल्यूएस और ओबीसी कैटेगरी के लिए 750, एससी, एसटी, पीडब्ल्यूडी और ट्रांसजेंडर के लिए इसमें 375 रुपीज़ Registration फीस है इसमें। इसके बाद में हम करेक्शन की बात करें तो किसी किसी स्टूडेंट को एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करते समय अगर मिस्टेक होगी तो वो करेक्शन कर सकते हैं 23 अगस्त से लेकर 26 अगस्त 21 तक। exam date इसमें 7, 8 और 13 सितंबर 21 को होगा, यानी कि NEET एग्ज़ाम से पहले ही आपका आईसीआर का एग्ज़ाम हो जाएगा। जैसे कि आपको पता है NEET की एग्ज़ाम 12 सितंबर 21 को है, तो ये सेवन एट थर्टीन यानी कि तीन दिनों में ये एग्ज़ाम है। इसके बाद में आगे जो इसका ड्यूरेशन है एग्ज़ाम का वो 150 मिनट्स है और इसमें जो आगे आपका टाइमिंग होगा वो एडमिट कार्ड पर शो कर दिया जाएगा। आपका जो सेंटर है वो भी एग्ज़ाम सेंटर है वो भी एडमिट कार्ड पे आपको बता दिया जाएगा कि कौन सा आपका एग्ज़ाम सेंटर है इसमें। तो ये थी इसकी कंडीशन। इसके बाद में हम बात करें इसमें तो ये कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होता है। 150 क्वेश्चन आते हैं और इसमें 50 क्वेश्चन ईच सब्जेक्ट से आते हैं, यानी फिजिक्स के 50 आएंगे, केमिस्ट्री के 50 आएंगे। अगर आपके बायोलॉजी है तो बायोलॉजी के 50 आएंगे, एग्रीकल्चर है तो एग्रीकल्चर के 50 आएंगे, और अगर आपके मैथमेटिक्स है तो मैथमेटिक्स के 50 आएंगे। इसमें एक एक क्वेश्चन के फोर मार्क्स हैं, नेगेटिव मा, मार्किंग है इसमें। अगर आप एक रॉन्ग आंसर देते हैं तो एक आपका मार्क्स कट जाएगा इसमें। तो ये इसकी कंडीशन है इसमें। इसका अगर आपने सिलेबस देखना है कि यूजी के लिए क्या सिलेबस है, पीजी के लिए क्या है, पीएचडी के लिए क्या है, तो यहाँ एक लिंक दे रखा है। इस लिंक पर आप क्लिक करेंगे तो आईसीआर की साइट पर पहुंच जाएंगे, तो वहाँ अलग-अलग सिलेबस दे रखा है। इसमें J R F, S R F, U G के लिए ये सिलेबस दे रखा है। तो हमने यूजी के लिए सिलेबस चेक करना है तो इस पर्टिकुलर लिंक पर क्लिक करेंगे तो हमारे पास में इसका सिलेबस डाउनलोड हो जाएगा। एज लिमिट की बात करें तो इसमें मिनिमम एज 16 इयर्स होना चाहिए थर्टी फर्स्ट अगस्त 21 को वो कैंडिडेट इसमें एलिजिबल हैं। और मैक्सिमम एज का कोई इसमें बाउंड नहीं है कि आपको मैक्सिमम एज इतनी होनी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। मिनिमम एज 16 ईयर्स से कम नहीं होनी चाहिए इसमें। इसके बाद में इसमें जो फॉर्म अप्लाई के लिए अलग-अलग स्टेप दे रखी हैं, इसमें नॉर्मल सी है, आप फॉर्म फिल अपने लैपटॉप से भी कर सकते हैं और अपने मोबाइल से भी कर सकते हैं। चार स्टेप में ये फॉर्म अप्लाई होता है। सबसे पहले स्टेप वन में हमें रजिस्ट्रेशन करना होगा, ईमेल और मोबाइल नंबर देना होगा इसमें। इसके बाद में सेकंड नंबर पर जो एप्लीकेशन फॉर्म है वो फिल करना होगा। इसके बाद में थर्ड स्टेप में हमें स्कैन अपलोड करनी होगी, फोटोग्राफ और सिग्नेचर अपलोड करना है, थंब इम्प्रेशन अपलोड करना है इसमें। और फोर्थ स्टेप में Registration फ़ीस देनी है और इसके बाद में हमने कंफर्मेशन पेज का प्रिंट आउट लेना है। यानी कि हमने जैसे NEET में अप्लाई किया था वही हम अप्लाई कर सकते हैं, वही फ़ोटो इसमें यूज कर सकते हैं, सिग्नेचर और थंब इम्प्रेशन उसी प्रकार का यूज कर सकते हैं जो हमने NEET में किया है। तो इस प्रकार का कोई डाउट नहीं रहना चाहिए कि फ़ोटो कैसे होनी चाहिए, सिग्नेचर कैसे होने चाहिए, थंब इम्प्रेशन कैसे होनी चाहिए। जैसा हमने NEET में अप्लाई किया है वैसे कि वैसे अगर इसमें कर देंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। इसके बाद में आगे इसमें अगर आप प्रैक्टिस भी करना चाहते हैं तो एनटीए की साइट पे इसमें मॉडल टेस्ट पेपर दे रखे हैं। जैसे आपने NEET के सिलेबस की प्रैक्टिस की थी वैसे ही आईसीआर की, एनटीए की आईसीआर पोर्टल पर जाकर वहाँ लिंक मिलेगा तो वहाँ आप टेस्ट प्रैक्टिस भी कर सकते हैं इसमें। अब इसमें जो 11 प्रकार के डिग्री कोर्स हैं, बीएससी एग्रीकल्चर के अलावा जो 11 प्रकार के और कोर्स हैं उनकी ये लिस्ट है कि आप बीएससी एग्रीकल्चर के अलावा ये कोर्स भी कर सकते हैं। जैसे बीएससी ऑनर्स एग्रीकल्चर तो है ही इसमें, इसकी तो काफ़ी सीटें हैं। इसके बाद जो बाकी कोर्सेज हैं, बीएससी ऑनर्स हॉर्टिकल्चर है, बीएफएससी है, बीएससी ऑनर्स फॉरेस्ट्री है, बीएससी ऑनर्स कम्युनिटी साइंस है, फूड न्यूट्रिशन एंड डाइटेटिक्स है इसमें। इसके बाद में बीएससी ऑनर्स सेरीकल्चर है, बीएससी टेक्निकल एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग है। इसमें आगे बीटेक के कोर्स हैं, बी बीटेक डेयरी टेक्नोलॉजी है, बीटेक फूड टेक्नोलॉजी है, बीटेक बायोटेक्नोलॉजी है। तो इस प्रकार के ये टोटल 11 डिग्री कोर्सेज हैं, तो आप इनमें एडमिशन ले सकते हैं। अब इसमें अलग-अलग ग्रुप दिखाए गए हैं कि आप अगर कौन सा कोर्स करना चाहें तो इसके लिए आपके पास में क्या सब्जेक्ट होना चाहिए एंट्रेंस एग्जाम में। तो अगर आप बीएससी एग्रीकल्चर का एग्ज़ाम देना चाहते हैं तो आपके पास अगर तीनों सब्जेक्ट हैं बीएससी एग्रीकल्चर के लिए, तीनों सब्जेक्ट जैसे किसी की बायोलॉजी है, मैथमेटिक्स है या एग्रीकल्चर है, तो ये तीनों प्रकार के कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है इसमें। बाकी इसमें अलग-अलग ग्रुप दे रखे हैं। बीएससी इसमें बीएफएससी के लिए कौन सा आ, क्या सब्जेक्ट ग्रुप होना चाहिए, बीएससी फॉरेस्ट्री के लिए क्या होना चाहिए, तो इसमें आगे subject to be attempted in the entrance exam लिखा हुआ है, उसमें आप ये ये देख सकते हैं कि आप ये डिग्री कोर्स करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको ये एलिजिबिलिटी होनी चाहिए। इसमें पूरी कंडीशन दे रखी है। इसमें अलग-अलग फिजिक्स के लिए पी मार्क्स कर रखा है, केमिस्ट्री के लिए एग्रीकल्चर के लिए ए है। तो इस प्रकार से इसमें कंडीशन दी गई है, तो ये आप कंडीशन इसमें देख सकते हैं। इसके बाद में इसमें रिप्लिका दी हुई है कि आपने कैसे ये फॉर्म अप्लाई करना है। अगर आपको फॉर्म अप्लाई करते समय कोई प्रॉब्लम आती है तो इसी इंफॉर्मेशन ब्राउचर में नीचे दिया गया है, सैंपल दिया गया है कि किस प्रकार से आपने ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना है, तो आप इसमें देख के अगर आपको कहीं प्रॉब्लम आती है तो इसमें देख सकते हैं। इसके बाद में जो कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होता है, काफ़ी सारे स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिन पे कंप्यूटर पे काम किया हुआ नहीं होता है, उनको प्रॉब्लम आती है कि ये कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम कैसे होगा। तो इसमें ये सैंपल दिया गया है कि आपको क्या-क्या करना है कंप्यूटर के लिए एग्ज़ाम देने के लिए। वैसे इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आती है, आप एग्ज़ाम सेंटर पर जाएंगे तो आपको सब कुछ वहाँ भी समझा दिया जाएगा और आप इसमें भी यहाँ देख के समझ सकते हैं। तो इस प्रकार से आप ICAR का एग्ज़ाम दे सकते हैं। फॉर्म फिल करने के लिए आपको वेबसाइट पर I C R dot N T A dot A C dot in पर जाकर वहाँ पर न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करके फॉर्म अप्लाई कर देना है। तो ये जानकारी थी ICAR के बारे में। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।